सिर्फ दो आलू और दो चम्मत तेल से आज हम एकदम सूपर टेस्टी और चपटा नास्ता बना कर तेयार करेंगे जिसे बच्चे तो पैसंद करेंगे ही बड़े भी बहुत शोक से खाएंगे तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किपना करें लास्टर तक जरूर देखें लास् दोलाने करके RC Chi. अब हम ऐलू को अच्छे से चील लेंगे और चील कर इस तरीके से बड़े बड़े तुकडों में काट अब में क्या कंणा है हमने जो आलो काट रख रखे है करपने उनको उबाह लाह है उसके लिए हमेने एक बरतन में बैंग रख दिया है आब गरम पानी में कट हुए आलो डाल देंगे आलो में हमें नमक वगरा कुछ भी डामने की जरुवत नहीं है मीडियम फ्लेम पर आलो को सॉप्ट होने तक पकाएंगे और यह देखिए आलो अच्छे से सॉप्ट होगा है अब हम गेस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और अबले हुए आलो को इक जलनी में निकाल लेते हैं गरम पाने को हम हटा देंगे या फिर आप इसे किसी भी काम में ले सकते हैं अब हमें क्या करना है आलो को मेश करना है और अप kaçते हैं अ चली है नहीं है तो चलीए अब हम आंगे बढ़ते हैं यहाँपर मेंने एक सॉ चालीज ग्राम आरा रो पाउडर लिया है। अब हम चुआ करेंगे अलूप और अराओब पाउडर को अच्छे से मिक्सक पर यहाँ पर अरराओ पाउडर दोनों को अच्छे से मिक्सक कर लिया है। अब हम एक छोटी सी चम्मज से थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और डो लगा कर तैयार कर लेंगे अरा रोट का पाउडर है थोड़ी देर तो ये हाथों से चिपकेगा फिर अपने आप सेट हो जाएगा यह देखिए इस तरीके से हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाना है और ना तो हमें बहुत ज़्यादा सोफ्ट डो लगाना है और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट लगाना है बर्तन में थोड़ा सा तेल लगा ले जिससे जितना भी आटा आसपास चिपक रहा है वो सब आसानी से निकल जाएगा ये देखे इस तरीके से हमें डो लगा के तयार करना है ये बहुत जादा सोफ्ट भी नहीं है और बहुत जादा टाइड भी नहीं है अगा हम क्या करेंगे तेल लगा कर हाथों को चिकना कर लेंगे और गुद्धि हूए आटे की छोटी-छोटी बॉल्स बना कर तयार करेंगे बॉल्स साइज हमें इतनी बड़ी रखनी है कि हम एक बैट में इसे अराम से खा सकते हैं यह देखिए इस तरीके से छोटी छोटी बॉल्स बना कर तेयार करेंगे और फिंगर से एकदम बढ़िया सी डिजाइन दे देंगे डिजाइन आप अपने हिसाब से कोई से भी दे सकते हैं जो भी आप पसंद करते हैं खाने में तो यह बहुत टेस्टी लगेंगे ही और डिजाइन देने से देखने में भी बहुत संदर लगेंगे अगर आपको ऐसा लगे कि बॉल्स बनाते बनाते डो हातों से चिपक रहा है तो एक बार अपने हातों को दोले और फिर से तेल लगा कर फिर से बॉल्स बनाए यह देखी यहाँ पर मैंने एक सिंपल से डिजाइन देकर सारी बॉल्स बना कर तैयार कर ली है यह देखिँ यहां पर मिने 1 बरतन में पानी गरम होने के लिए रख दिया है जब पानी अच्छे से गरम हो जाए तो यह दो कि इस तरीके से आलू की बॉल्स को एक एक करके गरम पानी में डाल दे और बॉल्सो बालते समय हमें ध्यान रखना है कि बॉल्सो बालने के लिए हमें बड़ा बरतन लेना है क्योंकि ये पाने में जाके फूल जाती है और अपने साइज से डबल हो जाती है और दिहान रहें आलो की बॉल्स को हम जब तक नहीं हीलाएंगे जब तक कि बॉल्स डॉलने के बाद में फिर से पानी में एकोबाली नहीं आ जाती यह देखें यहाँ पर लगबग 2 मिनट हो गई है और बॉल्स साइज में काफी बड़ी हो गई है और पानी के उपर तेरने लग गई है इसका मतलब है कि बॉल्स एकदम परफेक्ट पक कर तयार हो गई है अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और बॉल्स को उबलते हुए पानी में से निकाल कर सिधे ठंडे पानी में डालेंगे यह देखें इस तरीके से इसा करने से बॉल्स के ऊपर जो चिपचिपा पन है वो भी खतम हो जाएगा और इनकी कोकिंग प्रोसेस भी यही पर इन में से हम शिमला मिर्च प्याज और लहसुन को बारिक बारिक कट कर लेंगे और हरी मेर्च को लंबाई में कट कर लेंगे यहाँ पर मैंने एक कड़ह में एक से देड़ चमस तेल ले लिया है तेल अच्छे से गरम हो गया है अब हम इसमें बारिक कट किया हुआ लहसुन एट करेंगे और लहसुन को हम सॉप्ट होने तक फ्राई करेंगे देखिए यहां पर लहसुन अच्छे से सॉप्ट होगा है अब हम इसमें शिमला मिर्च और हरी मिर्च एट करेंगे हरे मेच और शुमला मेच को भी हमें बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है सिर्फ हलका सा कलर चेंज होने तक ही हम पकाएंगे अब हम इसमें बारी कटे हुए प्याज एट करेंगे और प्याज को भी हम कलर चेंज होने तक पकाएंगे यह देखिए प्याज भी अच्छे सिभुन कर तयार हो गए हैं अब हम इसमें उबल्यू ही आलू की बॉल से एट करेंगे नाश्टे को एकदम टेस्टी और चटपटा बनाने के लिए हम इसमें एट करेंगे तीन टेबल स्पून टॉमेटो केचप अब हम इसमें एट करेंगे नाश्टे वाली चम्मच से देड़ चोटी चम्मच सोया सोस एक चोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर स्वादनुसा नमक मिलाएंगे अब हम इसमें एट करेंगे मैजिक मसाला इससे जो हमरा नाश्ता बनेगा एकदम चटपटा बनके तयार होगा अब हम सारे सामान को अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर मैंने ग्रेवी बनाने के लिए शिमला मिर्च और प्याज लिया है आप इसमें पत्तागो भी गाजर और हरी प्याज भी एट कर सकते हैं यह और भी ज़्यादा टेस्टी बन कर तयार होंगे यहाँ पर मैंने सारे सामान को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम आलू की बॉल्स को धीमी आज पर एक मिनट तक ढखकर पकाएंगे जैसे सारे मसाले अच्छे से घुल मिल जाएंगे और जो बॉल्स है वो अच्छे से गरम हो जाएगी और ये देखिए एक मिनट बाद हम इसे फिर से चला देते हैं और गेस की फ्लेम को बन कर देते हैं तयार है एकदम टेस्टी और गर्मा गरम आलू का नाश्ता ये देखिए कितना बड़िया नाश्ता बन के तयार हुआ है एक बार आप जरूर ट्राइ करके देखिए जब आप बनाकर खुद भी ट्रेस्ट करेंगे तो आप ये यकिन नहीं कर पाएंगे कि आपने ये नाश्ता आलू से बनाया है तो चलिए अब हम इसे प्लेट में सब कर लेते हैं तो आज की ये रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताईए वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ में